पर सर एक बात पूछनी चाहती हूँ, शारदा नाम है मेरा। आ, मैं अच्छे से मेडिटेशन एंड ग्रो कर गई हूँ, पर जैसे ही न्यू रिश्ता शादी के लिए आता है तब बस हैंडल नहीं कर पाती हूँ सर, उसकी कैसे एक्सेप्ट करूँ? लेकिन एक्सेप्ट करना क्यों है शारदा? एक्सेप्ट करना क्यों है? जब जब तुम किसी के साथ होना चाहती हो उसी के साथ होगी ना, जिसके साथ नहीं होना चाहती उसके साथ नहीं होगी। तो जब कोई रिश्ता आ रहा है उसके साथ सिर्फ शादी करने के लिए ही करनी है या फिर शादी उसके साथ करनी है जिसके साथ तुम होना चाहती हो, वो इंपॉर्टेंट है ना। तो जब तुम बोल रही हो अगर मेडिटेशन जो है जिसमें तुम गहरी जा रही हो, तो मेडिटेशन के साथ साथ जो है तुम्हारे अंदर एक इंडिविजुअलिटी भी जो है स्ट्रांग बननी चाहिए तुम्हारी, कि तुम्हारी खुद की जो है एक क्लैरिटी तुम्हारे जीवन में आ जाए, एक एक सोच तुम्हारी जो है बिल्कुल साफ हो जाए कि मुझे उसके साथ होना है, उस व्यक्ति के साथ होना है जिसके साथ मैं होना चाहती हूँ, जो तुम्हें अलाउ करेगा तुम्हें वो होने के लिए जो तुम होना चाहती हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ उस व्यक्ति के साथ हो जाओ जिसके साथ जो है तुम सिंपली इसलिए हो जाओ क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स बोल रहे हैं, या फिर तुम्हें लगता है कि ये व्यक्ति जो है अच्छा कमाता है, ये अच्छा दिखता है, इसलिए मैं इसके साथ हो जाती हूँ। इंपॉर्टेंट तो ये है ना कि अगर किसी व्यक्ति के साथ हो रहे हैं, ऊपर की अपीयरेंस से ज़्यादा उसका जो अंदर के साथ आपका क्या मैच बनता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं है शारदा, इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि तुम कोई जल्दबाजी नहीं है, किसी के साथ अगर ऐसे ही हो जाओगी तो फिर जिंदगी वैसे ही खराब हो जाएगी। इससे अच्छा तो सिंगल रहना ज़्यादा बेटर है। और हमारे यहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि हमारे इंडिया में सोचते हैं कि शादी होना बड़ा इंपॉर्टेंट है, किसी के साथ भी हो जाए। तो ये चीज़ जो है ना, थोड़ा सा इस चीज़ को समझो। ऐसे ही अपना जो है अपने आप को किसी के साथ मत बांध लेना जब तक कि तुम्हारे भीतर जो है तुम्हारे भीतर से हाँ ना आए, तब तक तुम्हें किसी के साथ होने की जरूरत नहीं है। और तुम्हारा ध्यान जो है तुम्हें इसके लिए गाइड करेगा, तुम्हारा ध्यान जो है तुम्हारे को इस डायरेक्शन में लेके जाएगा।